नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज का ये सेशन अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि आज हम चर्चा करने वाले हैं उच्चतम न्यायालय के बारे में, यानी कि Supreme Court of India के बारे में, जो कि सर्वोच्च न्यायालय भारत का होता है। और पूरी तरह से हम चर्चा करेंगे कि मुख्य न्यायाधीश आदि की नियुक्ति किस प्रकार होती है, उच्चतम न्यायालय की जो संरचना है वो किस प्रकार की होती है, साथ ही साथ किस प्रकार से जो न्यायाधीश आदि होते हैं उनका <clears throat> नियुक्ति और उनके निष्कासन, उनकी योग्यताएँ क्या-क्या होती हैं, और साथ ही चर्चा करेंगे कि मुख्य न्यायाधीश और अन्य न्यायाधीशों की जो वेतन और भत्ते आदि होते हैं उन सब के विषय पर आज विस्तार पूर्वक चर्चा करने वाले हैं। बने रहिए अंत तक हमारे साथ, जिससे कि आपको पूरी जानकारी डिटेल के साथ प्राप्त हो सके। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। सबसे पहले अगर बात की जाए तो भारतीय संविधान के अंदर एकीकृत न्याय व्यवस्था की स्थापना की गई है। एकीकृत न्याय व्यवस्था से यहाँ तात्पर्य है कि सबसे पहले जो है यहाँ Supreme Court आता है। Supreme Court के अंडर में जो है उच्च न्यायालय मतलब हाई कोर्ट्स आते हैं, और उच्च न्यायालय के नीचे जो हैं अधीनस्थ न्यायालय जो अदर कोर्ट्स होते हैं इंडिया के अंदर, जैसे डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट वगैरह, ये सारी की सारी अदालतें आती हैं। इसमें जो है सबसे ऊपर शीर्ष स्थान पर जो रहता है वो उच्चतम न्यायालय रहता है। सबसे सारे के सारे जो कोर्ट्स हैं इंडिया के अंदर, जितने भी न्यायालय हैं, उन सब का जो हेड है, मुखिया है, वो भारत का उच्चतम न्यायालय है। न्यायालय की ये जो व्यवस्था है ये हमें भारत शासन अधिनियम जो 1935 में के अंदर लाया गया था उसके द्वारा ये व्यवस्था हमें ग्रहण की है संविधान ने, और साथ ही साथ 1935 से लेकर अब तक ये व्यवस्था चली आ रही है। हालांकि इसका जो क्षेत्र है वो 1935 से कहीं ज़्यादा विस्तृत हो गया है। आज़ाद भारत के बाद जो है इसका क्षेत्र काफ़ी ज़्यादा विस्तृत हो चुका है। बात की जाए अगर संविधान की तो भारत के संविधान के भाग पाँच के अंदर अनुच्छेद नंबर 124 से लेकर एक तक उच्चतम न्यायालय का गठन, इसकी स्वतंत्रता, न्याय क्षेत्र, शक्तियाँ, प्रक्रिया आदि सारी चीज़ों का उल्लेख हमें मिलता है। संविधान के भाग पाँच अनुच्छेद 124 से लेकर एक सौ सैंतालीस इंपॉर्टेंट है। आगे अगर बात करें भारत के उच्चतम न्यायालय का जो उद्घाटन था वो 28 जनवरी 1950 को किया गया था। 28 जनवरी 1950 को भारत के उच्चतम न्यायालय का उद्घाटन किया गया था। उसके बाद हमारा भारत का उच्चतम न्यायालय जो है वो अस्तित्व में आया। इससे पहले अगर ब्रिटिश काल की बात अगर की जाए, जब हमारे देश के ऊपर ब्रिटिश लोगों का शासन हुआ करता था, उस तब उस समय उच्चतम न्यायालय की व्यवस्था नहीं थी, लेकिन उससे पहले भी जो है मुकदमे वगैरह सुने जाते थे। तो भारत का जो उच्चतम न्यायालय था उसने ब्रिटेन का जो प्रिवी काउंसिल है उसका स्थान ग्रहण किया था, जो अब तक अपील का सर्वोच्च न्यायालय माना जाता था। और ये प्रिवी काउंसिल जो था, एक काउंसिल जो कि ब्रिटेन की महारानी के एक महारानी का एक काउंसिल था और उच्चतम न्यायालय की जो सारी शक्तियाँ जो प्राप्त थीं वो इसी प्रिवी काउंसिल को प्राप्त थीं। तो प्रश्न हमारा यहाँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बनकर आता है कि भारत के उच्चतम न्यायालय से पहले या फिर कहें कि भारत जब आज़ाद नहीं हुआ था तब भारत के जो हैं उच्चतम न्यायालय की जगह मुकदमे कहाँ सुने जाते थे, तो वो ब्रिटेन के प्रिवी काउंसिल के अंदर ये सारी व्यवस्थाएँ की गई थीं और भारत के उच्चतम न्यायालय स्थापित होने के बाद प्रिवी काउंसिल की जगह जो है हमारे भारत के उच्चतम न्यायालय ने ले ली। आइए आगे चलते हैं न्यायाधीशों की संख्या के बारे में कि न्यायाधीशों की संख्या कितनी होती है हमारे उच्चतम न्यायालय के अंदर। जो सर्वोच्च न्यायालय है, Supreme Court है भारत का, उसके अंदर जो जजेस होते हैं, जो भी जस्टिस लोग होते हैं, उनकी संख्या क्या होती है, उनके नंबर्स हैं। तो वर्तमान में उच्चतम न्यायालय में चौंतीस न्यायाधीश हैं, जिस एक मुख्य न्यायाधीश एवं बाकी सारे के सारे तैंतीस तैंतीस अदर न्यायाधीश हैं और एक उसके अंदर मुख्य न्यायाधीश हैं, दोनों मिलाकर चौंतीस ये संख्या बन जाती है, तैंतीस प्लस एक चौंतीस। तो तैंतीस जो है वो न्यायाधीश हैं Supreme Court के अंदर फिलहाल और एक जो है उनके मुख्य न्यायाधीश हैं, तो टोटल संख्या जो है फिलहाल चौंतीस न्यायाधीशों की है। 2019 के अंदर केंद्र सरकार ने उच्चतम न्यायालयों के कुल न्यायाधीशों की संख्या को 31 से बढ़ाकर 34 कर दिया था, जिसे मुख्य न्यायाधीश भी शामिल है, जिसके अंदर मुख्य न्यायाधीश भी शामिल हैं। उच्चतम न्यायालय संशोधन अधिनियम 2019। तो 34 जो है वो संख्या कब की गई थी, तो 2019 का जो उच्चतम न्यायालय संशोधन अधिनियम पारित किया गया था उसके बाद जो है चौंतीस की गई, उससे पहले जो है संख्या वो इकतीस हुआ करती थी। प्रारंभ में उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश जो है न्याय न्यायाधीशों की संख्या जो थी आठ निश्चित थी। जब हमारा जो अस्तित्व में आया था हमारा Supreme Court उच्चतम न्यायालय, उस समय जो न्यायाधीशों की संख्या थी वो आठ निश्चित थी। वेरी इंपॉर्टेंट कि जब Supreme Court का गठन किया गया था तब न्यायाधीशों की संख्या इसके अंदर आठ थी। और संख्या के क्रम को अगर हम देखें तो ये कुछ ईयर्स और उनके सामने जो संख्या दे रखी है, तो ये किस प्रकार से धीरे-धीरे करके आज हम आठ से लेकर और तैंतीस या चौंतीस कहें, जो संख्या आज वर्तमान में आई है वो कैसे कैसे आई है, किस प्रकार से इन पदों में वृद्धि की गई है। तो जब गठन हुआ था 1950 के अंदर, तब आठ जो है संख्या निर्धारित थी न्यायाधीशों की। उसके बाद 1956 में 10 संख्या हुई, 1960 में इनको बढ़ाकर 13 कर दिया, 1977 में जो है 17 हुआ ये नंबर, और 1986 में न्यायाधीशों की संख्या को बढ़ाकर 25 किया गया, 2008 के अंदर ये संख्या 30 हुई और 2019 का जो संशोधन था उसके द्वारा ये संख्या 33 कर दी गई थी न्यायाधीशों की। और साथ ही साथ 33 के साथ एक और जोड़ा जाए, अगर मुख्य न्यायाधीशों को इसके अंदर जोड़ दिया जाए तो 33 के बाद ये संख्या 34 हो जाती है। तो वर्तमान में 34 मुख्य न्यायाधीशों की उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या है।
जिसके अंदर एक मुख्य न्यायाधीश भी शामिल हैं। न्यायाधीशों की संख्या के बाद अगर चर्चा करें कि न्यायाधीशों की नियुक्ति किस प्रकार की जाती है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इससे बन जाते हैं कि न्यायाधीशों की नियुक्ति Supreme Court के अंदर किस प्रकार की जाती है। तो उच्चतम न्यायालय के जो न्यायाधीश होते हैं उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं वो उच्चतम न्यायाधीश की नियुक्ति करते हैं, उच्चतम न्यायालय के जो न्यायाधीश होते हैं उनकी नियुक्ति करते हैं। साथ ही साथ मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति अन्य न्यायाधीशों एवं उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों की सलाह के बाद करते हैं। अब यहाँ सवाल बनता है कि जब अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति के बारे में अगर बात की जाए तो उसके लिए मुख्य न्यायाधीश जो हैं उनकी सलाह बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। मुख्य न्यायाधीश के अतिरिक्त अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति में मुख्य न्यायाधीश का परामर्श आवश्यक है। लेकिन अगर मुख्य न्यायाधीश की ही नियुक्ति करनी है तो उसको किस प्रकार किया जाए, तो मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति जो होती है वो सेकंड पॉइंट में आपको दे रखा है कि मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति जो है वो अन्य न्यायाधीशों के और उच्च न्यायालय उच्च न्यायालय के जो हाई कोर्ट्स के न्यायाधीश होते हैं उनकी सलाह के बाद ऐसा किया जाता है। जितने भी हमारे देश के हाई कोर्ट्स हैं उनके जो न्यायाधीश हैं उनकी सलाह ली जाती है और साथ ही साथ जो Supreme Court के न्यायाधीश हैं उनकी सलाह भी ली जाती है। और आगे इसकी विस्तारपूर्वक चर्चा की गई है मुख्य न्यायाधीश के बारे में, उनकी नियुक्ति के बारे में। न्यायाधीशों की अर्हताएं या फिर योग्यताएं की बात की जाए कि क्या-क्या योग्यताएं न्याय एक व्यक्ति के पास होनी चाहिए Supreme Court का न्यायाधीश या जज बनने के लिए, तो सबसे पहले अगर देखें तो भारत का नागरिक होना चाहिए व्यक्ति को। जो व्यक्ति भी Supreme Court का जज बनना चाहता है उसको भारत का नागरिक होना चाहिए। दूसरा पॉइंट है किसी उच्च न्यायालय का कम से कम पाँच साल के लिए न्यायाधीश होना चाहिए। यदि किसी हाई कोर्ट, यहाँ उच्च न्यायालय जो है वो हाई कोर्ट हैं, जो स्टेट्स के हाई कोर्ट्स होते हैं उनकी बात यहाँ की जा रही है। तो किसी कोई व्यक्ति अगर पाँच साल तक उसने किसी भी हाई कोर्ट के अंदर एक जज का काम किया है तो वो योग्य हो जाता है। इसके बाद अथवा देखें अगर ये योग्यता नहीं है तो इसके अलावा दूसरी ये जो योग्यता दे रखी है ये होनी चाहिए। उच्च न्यायालय या विभिन्न न्यायालयों में मिलाकर दस वर्ष का वकील उसको होना चाहिए, मतलब दस वर्ष का उसे वकालत का अनुभव होना चाहिए, बार काउंसिल के अंदर वो रजिस्टर्ड अधिवक्ता होना चाहिए। अगर पाँच साल के लिए जज नहीं रहे हैं वो कोई व्यक्ति तो दस साल के लिए प्रैक्टिस उनकी होनी ज़रूरी है। और तीसरा जो पॉइंट है ये भी अथवा के बाद है, अगर ये दोनों योग्यता नहीं है तो जो राष्ट्रपति होते हैं उनके मत में कोई सम्मानित न्यायवादी अगर है, उनकी नज़र में यदि कोई ऐसा व्यक्ति है जो कि एक न्यायवादी के तौर पर भारत के अंदर काम कर सकता है, तो उस व्यक्ति को भी राष्ट्रपति के द्वारा Supreme Court का जज नियुक्त किया जा सकता है। उम्मीद है न्यायाधीशों की अर्हताएं या योग्यताओं के बारे में आपको विस्तारपूर्वक चर्चा समझ में आई है। आगे चर्चा करते हैं मुख्य न्यायाधीश या फिर CJI chief justice of India के बारे में। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का किस प्रकार से इनका नियुक्ति किस प्रकार से की जाती है। तो नियुक्ति के संबंध में हमने इनकी योग्यताएँ आदि देखी तो Supreme Court के जज के तौर पर जो है इनकी नियुक्ति होती है और Supreme Court के जो जज होते हैं उन्हीं में से एक व्यक्ति को मुख्य न्यायाधीश के तौर पर बना दिया जाता है। कैसे बनाया जाता है, आइए इसकी चर्चा करते हैं। तो 1950 से लेकर 1973 तक व्यावहारिक रूप में उच्चतम न्यायालय में वरिष्ठतम न्यायाधीश को बतौर मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया जाता था। अब यहाँ अगर वरिष्ठतम न्यायाधीश को हम देखें तो वरिष्ठतम न्यायाधीश से यहाँ तात्पर्य है कि जो जिसको सबसे ज़्यादा एक्सपीरियंस व्यक्ति को है, Supreme Court के अंदर जज होने का सबसे ज़्यादा एक्सपीरियंस जिस व्यक्ति को होता है उसी को भारत का मुख्य न्यायाधीश बना दिया जाता है। तो 1973 तक तो ये व्यवहारिक रूप से चलता रहा कि जो व्यक्ति एक्सपीरियंस में सबसे ऊपर है उसी को जो है नियुक्त किया जाता था भारत का मुख्य न्यायाधीश। लेकिन 1973 के अंदर इस व्यवस्था का हनन हुआ जब ए एन राय को तीन वरिष्ठतम न्यायाधीश के ऊपर भारत का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त कर दिया गया। और दोबारा 1977 में भी ऐसा हुआ कि मुख्य न्याय वरिष्ठतम न्यायाधीश Supreme Court के अंदर होते हुए भी कम एक्सपीरियंस वाले जो न्यायाधीश थे एम you bag को वरिष्ठतम न्यायाधीश के ऊपर मुख्य न्यायाधीश बना दिया गया था। तो सरकार की ये जो स्वतंत्रता थी कि किसी भी व्यक्ति को मतलब जो परिपाटी थी इसकी उसका पालन ना करते हुए उच्चतम न्यायालय ने एक व्यवस्था दी कि उच्चतम न्यायालय के वरिष्ठ न्यायाधीश को ही भारत का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया जाएगा। अब जो वरिष्ठता है वो एक्सपीरियंस के आधार पर होनी चाहिए कि जितना अनुभव कार्य करने का एक जज के तौर पर किसी व्यक्ति को है तो सबसे ज़्यादा जिसको अनुभव होता है उसी को भारत का मुख्य न्यायाधीश बना दिया जाता है। उम्मीद है आपको ये मुख्य न्यायाधीश वाली बात पूरी तरह से समझ में आई होगी। आगे चर्चा करते हैं शपथ या प्रतिज्ञा की बात कि एक उच्च, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश द्वारा क्या शपथ या फिर प्रतिज्ञान लिया जाता है। तो उच्चतम न्यायालय के लिए नियुक्त न्यायाधीश को अपना कार्यकाल संभालने से पहले राष्ट्रपति या राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त व्यक्ति के सामने शपथ लेनी होती है। या तो राष्ट्रपति इसको शपथ दिलाएंगे न्यायाधीश को उच्चतम न्यायालय के, या फिर राष्ट्रपति के द्वारा कोई व्यक्ति नियुक्त किया जाएगा, उनके सामने जो है शपथ लेनी होती है न्यायाधीश को कि कौन-कौन सी शपथ हैं, उन्हें उन्हें बोलना होता है कि भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा, भारत की प्रभुता एवं अखंडता को अक्षुण्ण रखूंगा, अपनी पूरी योग्यता, ज्ञान और विवेक से अपने पद के कर्तव्यों का भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेष के बिना पालन करूंगा। और जो चौथी बात बोली जाती है वो है संविधान और विधियों की मर्यादा बनाए रखूंगा। तो ये जो है शपथ ली जाती है उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश के द्वारा। उम्मीद है आपको ये बात समझ में आई होगी। आगे चर्चा करते हैं न्यायाधीशों के कार्यकाल के बारे में। एक न्यायाधीश का कार्यकाल क्या होता है उच्चतम न्यायालय के।
तो Supreme Court के न्यायाधीशों के कार्यकाल के बारे में अगर चर्चा की जाए तो संविधान में उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों का कार्यकाल तय नहीं किया गया है। ये बात हो रही है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की, संविधान के अंदर इस प्रकार की कोई व्यवस्था नहीं की गई है। लेकिन इस संबंध, इसके संबंध में तीन उपबंध जरूर बनाए गए हैं संविधान के अंदर। वो कौन-कौन से हैं कि वह पैंसठ वर्ष की आयु तक पद पर बना रह सकता है। तो कोई व्यक्ति जो उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश है, जज है, तो वो पैंसठ वर्ष तक की आयु जब प्राप्त कर लेगा तब तक वो अपने पद पर बना रह सकता है। और दूसरा है, राष्ट्रपति को वो व्यक्ति लिखित त्यागपत्र दे सकता है। कोई भी न्यायाधीश राष्ट्रपति को अपना लिखित त्यागपत्र कभी भी दे सकता है। और साथ ही साथ चर्चा की जाए अगर संसद की सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा उसे पद से हटाया जा सकता है। ये प्रक्रिया की डिटेल में हम चर्चा करेंगे कि किस प्रकार से न्यायाधीश को अपने पद से हटाया जाता है। तो ये कार्यकाल के बारे में पैंसठ वर्ष जो है, पैंसठ वर्ष की आयु किसी व्यक्ति की, जब तक वो पैंसठ वर्ष की आयु प्राप्त नहीं कर लेता है तब तक वो अपने पद पर बना रह सकता है। ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसी का पॉइंट था। आगे चर्चा करें न्यायाधीशों के निष्कासन के बारे में कि न्यायाधीशों को किस प्रकार से निष्कासित किया जा सकता है। जो हमने अभी तीसरा पॉइंट पढ़ा था कि राष्ट्रपति के द्वारा न्यायाधीश को अपने पद से हटाया जा सकता है, तो वो निष्कासन के लिए आएगा और निष्कासन किस प्रकार से किया जा सकता है न्यायाधीश का, तो उसके बारे में अगर चर्चा करें तो राष्ट्रपति के आदेश द्वारा उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को उसके पद से हटाया जा सकता है जब संसद द्वारा उसी सत्र में ऐसा संबोधन किया गया हो। संसद के अंदर एक संबोधन होना चाहिए, वो भी उसी सत्र के अंदर। जैसे तीन सत्र हमारे संसद के चलते हैं, पहला सत्र चलता है बजट सत्र, दूसरा सत्र होता है ग्रीष्मकालीन सत्र और तीसरा सत्र होता है मानसून सत्र। तो जो भी सत्र सबसे पहले उस होगा तो संसद में उसी सत्र के अंदर ऐसा संबोधन किया जाना चाहिए कि हमें न्यायाधीश को हटाना है। इस आदेश को संसद के दोनों सदनों के विशेष बहुमत का समर्थन प्राप्त होना चाहिए। विशेष बहुमत होना प्राप्त होना चाहिए, वो भी संसद के दोनों सदन, जो लोकसभा और रा-, राज्यसभा जो दो सदन होते हैं संसद के, उनके अंदर विशेष बहुमत। यहाँ विशेष बहुमत से अर्थ ये है कि कुल जो उपस्थित सदस्य होते हैं उनका दो तिहाई बहुमत, जो वोट करने वाले सदस्य संसद के अंदर किसी भी संसद के सदन के अंदर मौजूद होते हैं उनका दो तिहाई बहुमत होना चाहिए। और साथ ही साथ जितने भी टोटल मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट होते हैं, जैसे कि लोकसभा के अंदर जो 545, 543 मेंबर्स जो हैं, उनसे आधे का समर्थन प्राप्त होना चाहिए। उनसे आधे और जो उपस्थित और मतदान करने वाले हैं उनका दो तिहाई का बहुमत, ये जो है विशेष बहुमत के अंदर काउंट किया जाता है। उम्मीद है विशेष बहुमत आपको समझ में आया होगा। दोनों सदनों के अंदर अलग-अलग विशेष बहुमत ऐसा, ऐसे प्रस्ताव के लिए होना चाहिए। उसे हटाने का आधार उसका दुर्व्यवहार या फिर सिद्ध कदाचार होना चाहिए। दो ग्राउंड्स पर जो है हटाया जा सकता है न्यायालय के न्यायाधीश को कि उसका जो है या तो दुर्व्यवहार के ऊपर या फिर उसका जो कदाचार है वो सिद्ध हो जाना चाहिए, तभी न्यायाधीश को हटाया जा सकता है, अदरवाइज न्यायाधीश को हटाया नहीं जा सकता है। आइए आगे चर्चा करते हैं हटाने के संबंध में, तो न्यायाधीश जाँच अधिनियम उन्नीस सौ अड़सठ है एक, उसके द्वारा न्यायाधीशों को हटाने के संबंध में महाभियोग की प्रक्रिया का भी उपबंध है। महाभियोग एक न्यायाधीश के ऊपर किस प्रकार चलाया जाता है, तो निष्कासन प्रस्ताव जो है वो 100 सदस्य, लोकसभा में अगर कोई निष्कासन प्रस्ताव लाया गया है, निष्कासन प्रस्ताव से यहाँ मतलब है कि एक ऐसा प्रस्ताव जो कि न्यायाधीश को हटाने के लिए संसद के अंदर प्रस्तुत किया जाता है। संसद के दो सदन, दोनों में से किसी के अंदर भी ये प्रस्ताव लाया जा सकता है, राज्यसभा में भी और लोकसभा में भी। यदि लोकसभा में ये प्रस्ताव लाया जाता है तो 100 सदस्य, और यदि राज्यसभा के अंदर ये प्रस्ताव लाया जाता है तो 50 सदस्य जो हैं उनके द्वारा हस्ताक्षर करने के बाद अध्यक्ष को ये प्रस्ताव सौंपा जाना है और अध्यक्ष या सभापति इसे स्वीकार करने के लिए बाध्य नहीं होते हैं। मतलब ये जो लोकसभा के केस में लोकसभा अध्यक्ष और राज्यसभा के केस में राज्यसभा के सभापति ऐसे प्रस्ताव को अस्वीकार भी कर सकते हैं। लोकसभा के केस में 100 सदस्यों का हस्ताक्षर और राज्यसभा के केस में 50 सदस्यों का हस्ताक्षर होना जरूरी है और ऐसे प्रस्ताव को फिर अध्यक्ष या सभापति के पास भेजा जाएगा और इसको स्वीकार भी कर सकते हैं और अस्वीकार भी कर सकते हैं। अस्वीकार कर देने के बाद ये प्रस्ताव समाप्त हो जाता है। लेकिन यदि इस प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया जाता है लोकसभा के अध्यक्ष या फिर राज्यसभा के सभापति के द्वारा, तो प्रस्ताव स्वीकार करने के बाद तीन सदस्यीय समिति सदस्यीय समिति गठित की जाती है। एक तीन सदस्यों की समिति गठित की जा, गठित होनी चाहिए जो कि की जाती है। उसमें जो लोग शामिल होने चाहिए या अनिवार्य रूप से तीन लोग इसके अंदर शामिल होने चाहिए। कौन-कौन? वो हैं मुख्य न्यायाधीश या उच्चतम न्यायालय का कोई भी न्यायाधीश। उस समिति के अंदर मुख्य न्यायाधीश होने चाहिए या फिर उच्चतम न्यायालय का कोई अन्य न्यायाधीश होना चाहिए। दूसरा, किसी उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश होना चाहिए। जो हाई कोर्ट है कि देश के अंदर किसी भी हाई कोर्ट का कोई मुख्य न्यायाधीश है, यहाँ मुख्य न्यायाधीश की बात चल रही है हाई कोर्ट के, हाई कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश किसी भी हाई कोर्ट का इस समिति का सदस्य होना जरूरी है। और तीसरा जो जरूरी पर्सन है वो है एक प्रतिष्ठित न्यायवादी। इन तीन लोगों का इस समिति के अंदर होना जरूरी है, जो कि विचार विमर्श करने के बाद अपनी रिपोर्ट अध्यक्ष या सभापति को सौंपी जाती है। इसके बाद की प्रक्रिया क्या होती है कि न्यायाधीश को दोषी पाए जाने की स्थिति में इस प्रस्ताव को दोनों सदन में विशेष बहुमत से पारित करा राष्ट्रपति को भेजा जाता है और अंत में राष्ट्रपति न्यायाधीश को हटाने का आदेश जारी कर देते हैं। तो ये प्रक्रिया थी राष्ट्र उच्चतम न्यायालय के जो न्यायाधीश होते हैं उनके ऊपर महाभियोग द्वारा उन्हें हटाने की प्रक्रिया पूरी। तो महाभियोग के द्वारा भी इनको हटाया जा सकता है। उम्मीद है आपको ये पॉइंट समझ में आया होगा। आइए चर्चा करते हैं आगे, कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश कौन होते हैं। यहाँ तक हमने चर्चा की न्यायाधीशों के बारे में, अब चर्चा करते हैं कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश। तो राष्ट्रपति जो हैं वो किसी न्यायाधीश को भारत के उच्चतम न्यायालय का कार्यकारी न्यायाधीश नियुक्त कर सकते हैं। कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश नियुक्त उनको किया जा सकता है। और तीन कंडीशंस ऐसी हैं जो जबकि कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किए जाते हैं। वो हैं कि मुख्य न्यायाधीश का पद यदि कभी रिक्त हो तब कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश को नियुक्त किया जा सकता है। दूसरा है अस्थायी रूप से मुख्य न्यायाधीश अगर अनुपस्थित हों, और तीसरा है मुख्य न्यायाधीश अपने दायित्वों के निर्वहन करने में यदि असमर्थ हों तो ऐसी स्थिति में भी कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश को नियुक्त किया जा सकता है राष्ट्रपति के द्वारा। अगला हम चर्चा करते हैं तदर्थ न्यायाधीश कौन होते हैं। तदर्थ न्यायाधीश की अगर बात करें तो कोरम पूरा ना होने की स्थिति में भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा किसी उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को अस्थायी काल के लिए उच्चतम न्यायालय में तदर्थ न्यायाधीश नियुक्त किया जा सकता है। अब यहाँ कोरम पूरा ना होने की स्थिति को हम अगर समझें तो यहाँ कोरम से तात्पर्य है कि एक मिनिमम नंबर ऑफ जो जजेस है वो Supreme Court के अंदर बना होना ज़रूरी है। यदि किसी भी समय सेवानिवृत्ति या फिर अन्य कारणों के द्वारा Supreme Court के या उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या जो मिनिमम नंबर है उससे कम अगर हो गई है तो इस स्थिति में तदर्थ न्यायाधीश को नियुक्त जो है किया जा सकता है। उम्मीद है आपको यहाँ तक तदर्थ न्यायाधीश तक समझ में आया होगा। अगले एक और टर्म की हम चर्चा करते हैं, सेवानिवृत्त न्यायाधीश। सेवानिवृत्त न्यायाधीश क्या अपनी सेवा दे सकते हैं उच्चतम न्यायालय के अंदर? तो इस सवाल का जवाब ये है तो भारत के मुख्य न्यायाधीश जो हैं वो उच्चतम न्यायालय या उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायाधीश से अल्पकाल के लिए उच्चतम न्यायालय में कार्य करने का अनुरोध कर सकते हैं। ये अनुरोध जो है मुख्य न्यायाधीश के द्वारा किया जा रहा है। ऐसा संबंधित व्यक्ति और राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति से ही किया जा सकता है। तो ये अनुरोध करते कौन है? अनुरोध करते हैं मुख्य न्यायाधीश हमारे उच्चतम न्यायालय के, और साथ ही साथ इसके लिए राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति की आवश्यकता होनी चाहिए, और जिस व्यक्ति से अनुरोध किया जा रहा है अपनी सेवाएँ देने के लिए सेवानिवृत्ति के बाद, उस व्यक्ति की भी पूर्व अनुमति होना इसके लिए आवश्यक है। ऐसे जो न्यायाधीश होते हैं, जो सेवानिवृत्त न्यायाधीश जो कि सेवा देते हैं अपनी रिटायरमेंट के बाद भी, ऐसे न्यायाधीश को उच्चतम न्यायालय के अन्य न्यायाधीशों की तरह ही न्याय निर्णय की शक्तियाँ और विशेष अधिकार आदि सारी चीज़ें प्राप्त होती हैं। जैसा कि एक Supreme Court के जज को जितनी भी सारी शक्तियाँ और सब कुछ प्राप्त होता है, उसी तरह से एक सेवानिवृत्त न्यायाधीश अगर अपनी सेवा दे रहे हैं तो उनको भी सारी सुविधाएँ ये प्राप्त होंगी, लेकिन वो उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश नहीं माने जाएंगे। उनको, उनकी जो काउंटिंग होगी वो उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश में ना होकर एक सेवानिवृत्त न्यायाधीश के रूप में उनके कार्य के विस्तार के रूप में ही देखा जाएगा। आगे चर्चा करते हैं उच्चतम न्यायालय के स्थान, प्लेस के बारे में, उच्चतम न्यायालय कहाँ होना चाहिए। तो हमारा जो संविधान है, संविधान में उच्चतम न्यायालय का स्थान दिल्ली घोषित किया गया है।
संविधान के अंदर लिखा हुआ है कि उच्चतम न्यायालय की स्थापना जो है दिल्ली में होनी चाहिए और दिल्ली में ही हमारे भारत का उच्चतम न्यायालय है। लेकिन मुख्य न्यायाधीश को एक अधिकार है कि उच्चतम न्यायालय का स्थान कहीं और भी निर्धारित कर सकते हैं। ऐसा निर्णय वह राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति के बाद ही ले सकते हैं। मतलब यदि Supreme Court की बेंच कहीं और खोलनी है तो ऐसा मुख्य न्यायाधीश के द्वारा किया जा सकता है, लेकिन ऐसा निर्णय लेने से पहले राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति का होना आवश्यक है। उम्मीद है आपको यहाँ तक बात हमारी पूरी समझ में आई होगी। अब चर्चा करते हैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण पहलू की उच्चतम न्यायालय से संबंधित, उच्चतम न्यायालय की स्वतंत्रता के लिए कि ऐसे कौन से स्टेप्स लिए जाते हैं जो कि उच्चतम न्यायालय को स्वतंत्र बनाते हैं। क्योंकि हमारे देश के अंदर तीन मुख्य स्तंभ माने जाते हैं। एक विधायिका जो कि नियम कानून बनाने के लिए काम आती है, जिसको कि लेजिस्लेचर बोला जाता है अंग्रेजी में। दूसरे नंबर पर आता है कार्यपालिका, जो कि बनाए गए नियम आदि को पूरे देश के अंदर प्रभावी रूप से लागू करने के लिए जानी जाती है, जिसको कि एग्जीक्यूटिव बॉडी बोला जाता है, जिसके अंदर सारे के सारे अधिकारी और कर्मचारी आते हैं केंद्र और प्रदेश प्रदेश सरकारों के। और तीसरा जो होता है वो होता है न्यायालय या फिर जुडिशरी। जुडिशरी जो है वो एक बिल्कुल स्वतंत्र निकाय है, जैसा कि हमने अभी पढ़ा था। तो जुडिशरी की जो स्वतंत्रता है उसको किस प्रकार से बनाए रखा जाता है, इस बात की चर्चा हम इन पॉइंट्स के माध्यम से करने जा रहे हैं। पहला पॉइंट अगर हम देखें तो उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा न्यायिक सदस्यों की सलाह से की जाती है। मतलब ऐसा है कि सरकार का इसके अंदर योगदान तो होता है। अब राष्ट्रपति का मतलब यहाँ पर कैबिनेट से है, कैबिनेट की सलाह के द्वारा राष्ट्रपति द्वारा ये काम किया जाता है, लेकिन न्यायिक सदस्य जो होते हैं देश के, उनकी सलाह लेनी इसके अंदर कंपलसरी होती है, जिससे कि स्वतंत्रता बनी रहे, किसी भी प्रकार का कोई मतभेद की स्थिति पैदा ना हो। आगे अगर देखें, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों को संविधान में उल्लिखित प्रावधानों के जरिए सिर्फ राष्ट्रपति द्वारा ही हटाया जा सकता है। ऐसा नहीं होगा कि सरकार का यदि मन किया कि ये राष्ट्रपति जो है हमारे लिए सही नहीं है, इनको हटा दिया राष्ट्रपति ने, कि कोई न्यायाधीश अगर सरकार के मुताबिक काम नहीं कर रहे हैं तो उनको इस नहीं हटाया जा सकता है, उनको सिर्फ राष्ट्रपति के द्वारा, वो भी संविधान के अंदर जो प्रावधान लिखे गए हैं उन्हीं के द्वारा सिर्फ हटाया जा सकता है। तीसरा देखें, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों का वेतन, खर्चे, भत्ते, पेंशन आदि भारत की संचित निधि पर भारत भारित होते हैं। मतलब भारत की जो संचित निधि होती है उसके, उससे जो है ये सारे के सारे इनके खर्चे, इनका जो वेतन, भत्ते आदि होते हैं ये दिए जाते हैं। संसद द्वारा इस पर मतदान नहीं किया जा सकता। मतलब संसद जो है ये तय नहीं कर सकती कि कितना पैसा इनको देना है, मतलब या नहीं देना है या रोकना है। लेकिन जो वित्तीय आपातकाल की स्थिति होती है उस समय राष्ट्रपति द्वारा इनके वेतन और भत्ते आदि को रोका जा सकता है। ये सब वित्तीय आपातकाल के अंदर ऐसा प्रावधान है। फोर्थ पॉइंट अगर देखें, महाभियोग के अतिरिक्त संविधान में न्यायाधीशों को आचरण, न्यायाधीशों के आचरण पर संसद में या राज्य विधानमंडल में बहस पर प्रतिबंध लगाया गया है। मतलब संसद के अंदर कोई प्रस्ताव किसी भी न्यायाधीश के बारे में नहीं लाया जा सकता और ना ही किसी भी राज्य के राज्य विधानमंडल के अंदर इस प्रकार का प्रस्ताव लाया जा सकता है। सिर्फ महाभियोग में ही राष्ट्रपति, सॉरी राष्ट्रपति नहीं, उच्चतम न्यायालय के जो न्यायाधीश हैं उनके खिलाफ जो है बात की जा सकती है। अदरवाइज़ उनके खिलाफ कोई बात ना संसद में और ना राज्य विधानमंडल में की जा सकती है। उनके जो है आचरण पर किसी प्रकार की चर्चा नहीं की जा सकती है। नेक्स्ट पॉइंट देखें, सेवानिवृत्त न्यायाधीशों को भारत में कहीं भी किसी न्यायालय या प्राधिकरण में कार्य करने की स्वतंत्रता नहीं है। यदि कोई उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश है और रिटायरमेंट के बाद वो चाहे कि कहीं और वकालत करनी शुरू कर दें या किसी कोर्ट के अंदर वो एज आ एडवोकेट काम करना शुरू करें, तो ऐसा उनके लिए स्वतंत्रता नहीं है, ये पूरी तरह से प्रतिबंधित है। और ऐसा इसलिए किया गया है कि यदि स्वतंत्रता प्रदान कर कर दी जाती काम करने की, तो हो सकता है कि वो व्यक्ति अपने कार्यकाल के दौरान कुछ निर्णय ऐसे ले लेता अपने भविष्य को अच्छा करने के लिए, और भविष्य में उन्हीं निर्णय को, निर्णय का फ़ायदा उठाकर कोर्ट के अंदर इस प्रकार मतलब फ़ायदा इसका उठाया जा सकता था। तो जो मुख्य मुख्य न्यायाधीश या फिर कोई अन्य न्यायाधीश जो हैं वो जो है किसी भी प्रकार से अदर कहीं पर अपनी सेवानिवृत्ति के बाद, रिटायरमेंट के बाद काम नहीं कर सकते हैं। आइए अगला पॉइंट देखें तो उच्चतम न्यायालय उस व्यक्ति को दंडित कर सकता है जो उसकी अवमानना करे। यदि कोई व्यक्ति अवमानना से यहाँ तात्पर्य है कि कोर्ट ने यदि कोई ऑर्डर दिया और उसका पालन ना किया जाए तो उसको कोर्ट की अवमानना माना जाता है। कोर्ट की यदि सम्मान में किसी प्रकार का कोई ठेस पहुँचता है या उसके जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उसको अगर तोड़ा जाता है तो उसको अवमानना माना जाता है। यदि कोई व्यक्ति अवमानना करता है कोर्ट की तो न्यायालय के पास पूरा अधिकार है कि वो उस व्यक्ति को दंडित कर सकता है। ये सारे के सारे पॉइंट्स ऐसे हैं जो कि उच्चतम न्यायालय की स्वतंत्रता और उसकी ट्रांसपेरेंसी को बरकरार रखने में सहयोगी होते हैं। अगले पॉइंट की अगर बात करें तो भारत के मुख्य न्यायाधीश को बिना कार्यकारी हस्तक्षेप के अपने अधिकारियों एवं कर्मचारियों को नियुक्त करने का अधिकार है। जैसा कि हमने देखा है कि चाहे हम यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन लें या फिर किसी स्टेट का कोई पब्लिक सर्विस कमीशन लें जिसके अंदर जो उच्च पद होते हैं भारत के, जैसे कि डीएम, सचिव आदि, इन सब की परीक्षाएँ आयोग के द्वारा कराई जाती हैं, तो वो कार्यकारी हस्तक्षेप उस उन पदों के अंदर होता है। लेकिन Supreme Court के अंदर पूरा अधिकार होता है मुख्य न्यायाधीश को कि वो अपने लिए अपने स्टाफ जो है पूरा का पूरा उसकी अपने अनुसार ही वो उनको नियुक्त कर सकते हैं। अपने Supreme Court Supreme Court के अंदर जो कर्मचारी और स्टाफ अधिकारी आदि हैं, इन सब की नियुक्ति कोर्ट के द्वारा स्वतंत्र रूप से की जा सकती है बिना किसी कार्यकारी हस्तक्षेप के। पॉइंट नंबर एट और लास्ट पॉइंट इसका हम देखें तो संसद को उच्चतम न्यायालय के न्यायिक क्षेत्र एवं शक्तियों में कटौती का अधिकार नहीं है। संसद उच्चतम न्यायालय के जो न्यायिक क्षेत्र हैं इसमें संसद के द्वारा किसी प्रकार की कटौती नहीं की जा सकती है। ऐसा इसलिए किया गया है क्योंकि यदि कोई सरकार, जो वर्तमान सरकार है वो इस परिस्थिति का फ़ायदा ना उठाए, इसलिए ऐसा किया गया है। क्योंकि वर्तमान सरकार जो है अगर अपने हित को साधने के लिए उच्चतम न्यायालय के अधिकार क्षेत्र को सीमित की कर सकती थी, लेकिन ये शक्तियाँ जो हैं किसी प्रकार से संसद को प्राप्त नहीं की गई हैं, तो इसके न्याय क्षेत्र में संसद जो है कटौती नहीं कर सकती है। उम्मीद है ये पॉइंट आपको समझ में आया होगा। सबसे अंत में चर्चा करते हैं न्यायाधीशों के वेतन एवं भत्तों के बारे में कि क्या वेतन और भत्ते न्यायाधीशों को मिलते हैं उच्चतम न्यायालय के अंदर। तो न्यायाधीशों के वेतन की अगर बात की जाए तो उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों को वेतन भत्ते, विशेषाधिकार, अवकाश, पेंशन आदि का निर्धारण जो है वो संसद के द्वारा समय-समय पर किया जाता है। 2018 में एक संशोधन आया था। 2018 के अंदर मुख्य न्यायाधीश का वेतन प्रतिमाह एक लाख से बढ़ाकर दो लाख अस्सी हज़ार रुपये कर दिया गया। ये मुख्य न्यायाधीश के वेतन की बात चल रही है। एक लाख रुपए पहले था 2018 से और 2018 में इसे बढ़ाकर दो लाख अस्सी हज़ार रुपये कर दिया गया। और जो अन्य न्यायाधीश हैं मुख्य न्यायाधीश के अलावा उनके वेतन को नब्बे हज़ार रुपये प्रति माह से बढ़ाकर ढाई लाख रुपये प्रति माह कर दिया गया था 2018 के बाद ही। सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश एवं अन्य न्यायाधीशों की पेंशन जो है उनके अंतिम माह के वेतन का 50% निर्धारित है। जो भी वेतन उनके कार्यकाल के दौरान उन्हें अंतिम माह में जो मिल रहा होगा उसका 50% मतलब उसका आधा जो है उन्हें पेंशन के रूप में दिया जाएगा उनकी सेवानिवृत्ति के बाद। इसके अलावा जो न्यायाधीश होते हैं उन्हें निःशुल्क आवास, अन्य सुविधाएं जैसे कि चिकित्सा सुविधा, कार, टेलीफोन आदि भी प्रदान सरकार के द्वारा की जाती हैं। उम्मीद है आपको वेतन और भत्तों से संबंधित ये बात अच्छी लगी होगी। आप अगर ये प्रयास आपको हमारा अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए और कमेंट करके हमें बताइए कि आपको ये प्रयास कैसा लगा। साथ ही साथ ज़्यादा से ज़्यादा अपने साथियों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि हमारे सभी अपडेट्स आपको तुरंत प्राप्त हो सकें। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।